दोस्तो आज हर वेक्ति किसे ना किसी बिमारी से फीडित है और कारण है उसकी अपनी गलतियां आज के वीडियो में हम पाँच ऐसी गलतियों के बारे में बात करेंगे जिनके ने करने पर हम अपने आपको स्वस्त रख सकते हैं बिमारियों से अपने आपको बचा सकते हैं यदि आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए कि हम किस प्रकार अपने आपको निरोग रख सकते हैं दोस्तों मैं जितेंद्र शर्मा सर्टिफाइड योगा टीचर एक्कुप्रेशर में एम्डी हैल्थ गुरुकुल यूटूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकॉन को प्रैस कीजिए जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर प्राप्त होसके हैं चलिए आज का वीडियो चाहे पीना इससे हमें बहुत से नुकसान होते हैं सबसे पहला नुकसान है कैफिन के कारण से यह पेट में एसिड की मात्रा को बढ़ा देती है जिसके कारण से हमारे पेट में जलन होती है और ब्लोटिंग की समश्यागा सामना भी करना पड़ता है सुबह सबेरे खाली पेट चाहे पीने से हमें बार बार वाश्रूम जाना पड़ता है क्योंकि चाहे मूत्र वर्धक है यह एक हमारे लिए बड़ी समश्या पैदा करती है दातों में सडन पैदा करके जिसकी वज़े से हमारे मूह में दुरगंद भी पैदा हो जाती है और तो मैं आपको चाहे बनाने का एक अनोखा और अलग तरीका बता रहा हूँ पहली बात आपको चीनी के स्थान पर शक्कर या खांड का इस्तेमाल करना है जो देसी हो जिसमें केमिकल्स का इस्तेमाल ना किया गया हूँ दूसरी बात चीनी गुड़ शक्कर खांड डालने के बाद हमें अपनी चाहे को वाइल नहीं करना है कुबालने के बाद चानने के बाद आप उसके अंदर खांड डालिए गुड़ डालिए शक्कर डालिए और पी लीजिएगा आखरी फार्मूला ये है कि चाहे पीने से पहले कम से कम दो गिलास पानी गुट गुट करके तो इससे होने वाले जो नुकसान है वो मिनिमाईज हो जाएगा दूसरी बड़ी घलत आदत है बैठे रहने की जीवन से लियाने सेडेंटरी लाइफस्टाइल इसमें हम आराम से बैठे लेते हैं कई बार तो हमारा काम ही ऐसा होता है कि हमें सारा दिन कम्प्यूटर पर का करना होता है या कई बार हम सवपय के सामने बैठ करके टीवी देखते रहते हैं फास्ट फूड खाते रहते हैं यह जो सिदिन्ट्री लाइफस्टाइल है इसी के वज़े से कार्डियो वैस्कुलर डिसी यानि हट की बिमारी होती है इसके कारण से इंट्र साइन में अलसर ह हो सकता है diabetes हो सकती है सुस्ती हो सकती है osteoarthritis हो सकता है इससे बचने के लिए हमें अपनी आदत में परिवर्तन करना होगा कि हर एक गंटे के बाद हम अपने स्थान से खड़े हो हम अपने आपको स्ट्रेच करें दाएं बाएं थोड़ा सा हिलें दो चार दस कदम चलें फिर व औरकार हम अपने आपको इस जीवन सहली से भचा सकते हैं इसके अत्रिक exercise और योग को हमें अपनी जीवन सहली में सामिल कर लेना चाहिए हमारी तीसी गलत अज़त है हमें चाहे पेड में दर्द हो चाहे गैस बन गई हो चाहे हमारे सिर में दर्द हो हम सीधा पहले Google पर जा करके आपको brain tumor तक पहुचा देगा और आपको यह शक होने लग जाएगा कहीं मुझे brain tumor तो नहीं है Google पर search करने से आपको बड़ी-बड़ी बिमारियों के बारे में देखने को मिल जाता है और यह शक पैदा हो जाता है कहिए symptoms cancer के तो नहीं अपने को इस आदत से बचना है यदि कोई problem है तो हम proper व्यक्ति से सला ले डॉक्टर से जला ले health counselor से सला ले कि इस स्थिति में मुझे क्या करना चाहिए चोथी समच्या है अत्यादिक तनाव excessive stress हर व्यक्ति बच्चा है बुड़ा है जवान है हर व्यक्ति आज के दिन stress में रहता है तनाव में रहता है और यही तनाव कारण है diabetes का यही कारण है high bp का यही कारण है kolesterol का तो यह जो stress है यह हमें कई प्रकार की बिमारियां दे रहा है हम काम के भी तनाव में आ जाते हैं हम पैसे की तनाव में भी रहते हैं हम स्वास्त के तनाव में भी रहते हैं हमें इस तनाव से बचने के लिए mental peace प्राप्ट करने के लिए कुछ ना कुछ जरूर करना चाहिए उसमें सबसे पहला काम है अच्छी मोटिवेटिंग किताबें पढ़ना दूसरा जो मोटिवेटर्स होते हैं उनकी ट्रेंडिंगें देखना या ट्रेंड करना और तीसरा एक सबसे अच्छा साधन है बिना स्ट्रेस का जीवन जीने का अपना परिवार के साथ क्वालिटी टा उसमें जाते हैं जब वो बिमारी के सामने लाचार और मजबूर हो जाते हैं यहां रेगूर चेक अप का सिस्टम ही नहीं बना हुआ है 90% वेक्ती यह कहते हैं कि मैं तो ठीक हूं मैं क्यूं चईक आप करवाओं इस प्रकार से चेक अप नहीं करवाने से यह बिमारियां हम हमारे अंदर बढ़ती रहती है हमें पता नहीं चलता हमें उस समय पता चलता है जब विक्राल रूप धारन कर लेती हैं दूसरा एक तरीका है हमें हेल्थ इंशुरेंस अवश्य करवाना चाहिए देखे पता नहीं परिवार में कब कोन व्यक्ति सीएस बिमार हो जाए और उस समय हेल्थ इंशुरेंस से कैसा साधन हो सकता है जो हमारे परिवार को आर्थिक संकट से बचा सकता है यह कुछ ऐसी आदते हैं दोस्तों जिनको अपना करके हम बिमारियों से बच सकते हैं दोस्तों वीडियो को इतना ध्यान से देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्य इसमें जो बात आपको अच्छी लगी हो उसके बारे में कॉमेंट बॉक्स में जाकर के कॉमेंट कीजिए और औरों तक पहुँचाने के लिए इस वीडियो को शेर कीजिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में जैहिन